Hello friends, welcome back to our new video. तो आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं बेबी रिंगनेक पैरोट के बारे में। तो जैसा कि आपको पता है, अभी रिंगनेक पैरोट का सीजन चल रहा है। बहुत सारे लोग इस टाइम रिंगनेक पैरोट का चिक्स ले रहे हैं, लेकिन आप लेने का ले तो लेते हैं, बट आपको उसकी केयर करना नहीं आ रहा, जिस वजह से तोता का बच्चा घर लाने के बाद बीमार होकर मर जा रहा है। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको यही बताने वाला हूँ कि बेबी पैरट को घर लाने के बाद उसकी केयर कैसे करनी है, रख रखाव कैसे करना है, क्या खिलाना है एंड मोस्ट इम्पॉर्टेंट फीडिंग कैसे करना है, क्योंकि आपको पता होना चाहिए कि बेबी पैरट खुद से नहीं खा पाता, उसको आपको अपने हाथों से खिलाना होगा। तो फीडिंग में क्या और कैसे खिलाना है, कितनी अमाउंट में और दिन में कितनी बार बेबी पैरट को खिलाना चाहिए, वो सब आज के इस वीडियो में हम जानेंगे। तो वीडियो को शुरू करने से पहले आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप इस चैनल पर नहीं आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ ही नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करके ऑल पर सेट कर ले, ताकि सारे लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। तो चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो को हम शुरू करते हैं। सो फ्रेंड्स, अभी रिंगनेक पैरोट का सीजन चल रहा है, बहुत सारे लोग रिंगनेक का बच्चा भी ले रहे हैं, लेकिन आपकी कुछ गलतियों के कारण वो बीमार हो जाता है या फिर बीमार होकर मर जाता है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको पॉइंट बाय पॉइंट बताऊंगा बेबी पैरट को घर लाने के बाद उसकी केयर कैसे करनी है, खाने में क्या देना चाहिए और सबसे इम्पोर्टेंट दिन में कितनी बार और बेबी पैरट को हैंड फीडिंग कैसे कराना है। पॉइंट नंबर वन पर आता है एक हेल्दी बेबी पैरट को सिलेक्ट करना, क्योंकि अगर आप एक बीमार तोता का बच्चा अपने घर लेकर आ रहे हो तो वो ज़्यादा दिन तक सर्वाइव नहीं करने वाला। तो ये बहुत ज़रूरी है कि आप जो बेबी पैरट खरीद रहे हैं वो हेल्दी है या नहीं, बेबी पैरट हेल्दी है या नहीं, ये चेक करने के लिए बेबी पैरट को देखना है कि वो एक्टिव है या नहीं। और जो बेबी पैरट एक्टिव होगा वो आपसे फूड की डिमांड करता है, मतलब आप जब अपना हाथ बेबी पैरट के पास ले जाओगे तो वो आपसे खाना मांगेगा। ये देखकर आप इजीली पता कर सकते हो कि आपका बेबी पैरट हेल्दी है या नहीं। हेल्दी पैरोट चिक कैसे सेलेक्ट करना है, इस पर मैंने एक सेपरेट वीडियो बना रखा है, उस वीडियो का लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, तो लिंक पर क्लिक करके आप वीडियो को देख सकते हैं। सेकेंड नंबर पॉइंट पर आता है होम या फिर शेल्टर, मतलब कि जब आप बेबी पैरट को घर लेकर आओगे तो उसको रखने के लिए कोई तो जगह चाहिए होगा, क्योंकि हम बेबी पैरट को केज में नहीं रख सकते जब तक कि वो तीन महीने का ना हो जाए। बेबी पैरट को रखने के लिए बॉक्स का एक सेटअप बनाना होता है। इसके लिए आपको एक कार्टन बॉक्स लेना है कुछ बारह इंचेस का।
फिर उसके अंदर स्ट्रॉ यानी सूखी घास डालना है या फिर कोई सॉफ्ट कपड़ा भी डाल सकते हैं। अब ये बेबी पैरोट को रखने के लिए रेडी है। बट ध्यान रहे, अगर आप बॉक्स में स्ट्रॉ यानी सूखी घास डाल रहे हैं तो उसको तीन से चार दिनों में चेंज करना होगा। चेंज करके फ्रेश स्ट्रॉ डालना है। वहीं अगर आप बॉक्स में कपड़ा डाल रहे हैं तो कपड़े को भी दिन में एक से दो बार चेंज करना है। कपड़े को वॉश करके वापस यूज कर सकते हैं। साथ ही बॉक्स में वेंटिलेशन के लिए साइड बाय साइड होल कर देना है ताकि बेबी पैरट को सफोकेशन ना हो। थर्ड नंबर पॉइंट पर आता है फूड। अक्सर लोग क्या करते हैं कि पहले वो तोता का बच्चा अपने घर लेकर आते हैं, फिर सोचते हैं कि इसको क्या खिलाना है, और अनजाने में या फिर सेलर के कहने पर आप लोग अपने बेबी पैरट को सत्तू, दूध ब्रेड, दूध रोटी, बिस्किट्स या फिर सेरेलैक फीड कराते हैं, जो कि बेबी पैरट के लिए सही फूड नहीं है। बेबी पैरट को फीड कराने के लिए अलग से Handfeeding Formula आता है, जिससे बेबी पैरट को प्रॉपर न्यूट्रिशन, प्रॉपर ग्रोथ मिलती है। मैं अपने बेबी पैरट को न्यूट्रीबर्ड का A twenty one hand feeding formula feed कराता हूँ। ये थोड़ा सा कॉस्टली ज़रूर है, लेकिन बेबी पैरट को फीड कराने के लिए सबसे बेस्ट Handfeeding Formula है। इसके अलावा भी कई ब्रांड्स का Handfeeding Formula अवेलेबल है, जैसे कि Petslife handfeeding formula, Boltz का बेबी Handfeeding Formula, जो कि अमेज़न पर काफ़ी अफोर्डेबल प्राइस पर मिल जाता है। इसका परचेसिंग लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, लिंक पर क्लिक करके आप परचेस कर सकते हैं। दूसरी चीज़, आप लोगों के मन में सवाल रहता है कि बेबी पैरट को दिन में कितनी बार खिलाना है और खिलाने का सही तरीका क्या है। दिन में फाइव टाइम्स बेबी पैरट को फीड कराना है। मॉर्निंग के छः बजे से लेकर रात के दस बजे के बीच हर चार घंटे की गैप में मैं अपने बेबी पैरट को फीड कराता हूँ। और बात रही हैंड फीडिंग कैसे कराना है, तो फीडिंग का सही तरीका मैं आपको बता देता हूँ। अगर आप बिगिनर है, फर्स्ट टाइम बेबी पैरोट लिए हैं, तो मैं सजेस्ट करूँगा आप स्पून की हेल्प से अपने बेबी पैरट को हैंड फीडिंग कराओ, क्योंकि ये सबसे ईजी तरीका है। और आप वीडियो में भी देख सकते हैं कि मैं भी स्पून से अपने बेबी पैरट को हैंड फीडिंग करा रहा हूँ। इसके अलावा मैं सिरिंज से भी हैंड फीड कराता हूँ, लेकिन अगर आप फर्स्ट टाइम बेबी पैरोट लिए हैं तो स्पून से ही हैंड फीडिंग कराना है। और सबसे मेन, कितनी अमाउंट में बेबी पैरट को हैंड फीडिंग कराना चाहिए ये भी मैं आपको बता देता हूँ। मैं एक टाइम में दस से बारह एम एल फीड कराता हूँ, लेकिन ये डिपेंड करता है, अगर बेबी पैरट का क्रॉप पूरी तरह खाली नहीं हुआ है तो आठ से दस एम एल ही फीड कराना है। अभी मैं आपको बेबी पैरोट को लेके कुछ ज़रूरी बात बता देता हूँ, जैसे कि बेबी पैरट को कभी भी अपने हैंड पर मत लेना, क्योंकि ये कई बार जंप मार देता है या हैंड पर से गिर जाता है, जिससे इनको सीरियस इंजरी हो सकती है। साथ ही ज़्यादा हाइट वाली जगह पर भी नहीं रखना है।
मॉर्निंग टाइम 10 से 20 मिनट के लिए मैं अपने बेबी पैरट को सनलाइट भी दिखाता हूँ, जिससे उसके बॉडी को विटामिन डी मिलता है। बहुत सारे लोग अपने बेबी पैरट को हमेशा टच करते रहते हैं, उसके साथ खेलते रहते हैं, जो कि गलत है। बेबी पैरट को ज़्यादा डिस्टर्ब नहीं करना है, जितना वो रेस्ट करेगा उसकी उतनी अच्छी ग्रोथ होगी। बस फीड कराने के लिए उसको बॉक्स से बाहर निकालना है, साथ ही दिन में आधे से एक घंटे के लिए उसके साथ टाइम स्पेंड करना है, जिससे वो स्टार्टिंग से ही आपके और आपके फैमिली मेम्बर के साथ घुला मिला रहेगा। अपने बेबी पैरट को चूहे बिल्ली से बचा कर रखना है और अगर आपके घर में मच्छर ज़्यादा आता है तो बॉक्स को मस्कीटो नेट से कवर कर देना है और ये काम आपको हर रात को ही करना है। इसके अलावा कभी भी बेबी पैरट को गंदे हाथों से टच नहीं करना है, मतलब कि आप कहीं बाहर से आ रहे हैं या कोई काम करके आ रहे हैं और बिना हैंड वॉश किए अपने बेबी पैरट को हाथ पर ले लेते हैं, तो ये चीज़ गलत है। और एक बात मैं आपको बता दूं, अगर आपको अपने बेबी पैरट के बिहेवियर में कुछ चेंजेस लगता है या फिर आपको लगता है कि वो बीमार है, तो जल्द से जल्द उसको अपने नियरेस्ट वेटनरी क्लिनिक ले जाना है। अगर आपके नियरेस्ट कोई वेटनरी क्लिनिक नहीं है तो आप मुझे मेरे इंस्टाग्राम पर मैसेज कर सकते हैं। तो इस तरह आज मैंने आपको बताया बेबी पैरट की केयर कैसे करनी है। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ इस वीडियो से आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिला हो। तो आज की वीडियो को हम यहीं पे बाइंड अप करते हैं।